नमस्कार, आपके साथ मैं हूं पूजा यादव और आप देख रहे हैं भागवत संदेश, जिसमें आज हम आपको सुनाएंगे संघ प्रमुख मोहन भागवत का वो संदेश जो उन्होंने 11 नवंबर 2022 को नागपुर में दिया, जिसमें संघ प्रमुख ने व्यापार और अर्थशास्त्र पर अपने विचार रखे।
हमारे यहाँ आप व्यापार में हैं, इसलिए अर्थशास्त्र से आपका संबंध है। तो अर्थशास्त्र की क्या व्याख्या है? तो बिल्कुल एक प्राथमिक व्याख्या जो पहले सीखते थे, अब उसमें और कुछ जोड़ा वोड़ा होगा, लेकिन साधन कम है और मनुष्य बहुत ज़्यादा है और उनकी इच्छा है तो अनंत है, इच्छा कभी रुकती नहीं। तो एंड्स इच्छाएं या उद्देश्य, ends are endless, means are limited. Limited means में एंड्स को कैसे प्राप्त करना, ये अर्थशास्त्र है। लेकिन हमारे यहाँ अर्थशास्त्र की व्याख्या दूसरी है। अर्थशास्त्र प्रजा के योगक्षेम का शास्त्र है। प्रजा यानी क्या? जो जो जन्म लेता है वो प्रजा है, यानी सारी जीवित सृष्टि के चलने के लिए जो शास्त्र हमको सिखाता है वो शास्त्र अर्थशास्त्र है। हमारा अर्थशास्त्र मेरे जेब का विचार नहीं करता, वो सारे दुनिया में जितना जीवन है वो चले इसका विचार करता है। और इसलिए हमको सोचना है, अपने देश को बड़ा करने से हमारा स्वार्थ सिद्ध होता है। स्वार्थ भी आपको देखना है तो अगर देश असुरक्षित है, देश की प्रतिष्ठा नहीं है, तो मेरा अपना स्वार्थ साधन भी नहीं हो सकता है। बहुत अच्छे अच्छे व्यापारी लोग थे युगांडा में, लेकिन भारत देश की प्रतिष्ठा नहीं थी, तो ईदी अमीन नाम के शासक थे वहां, तीन दिन का नोटिस देके सबको बाहर निकाल दिया, भारतीय मूल के सब लोगों को। शरीर पर जितना कपड़ा था उसके साथ सबको बाहर आना पड़ा। पास वाले केनिया में हिंदू संगठन का काम चलता है और वहां उस संगठन में काम करने वाले हिंदू स्वयंसेवक संघ के स्वयंसेवकों ने एक हिंदू काउंसिल ऑफ केनिया स्थापन किया। ऐसे सब आने वाले लोगों को तत्काल आश्रय दिया और वहां से किसी को इंग्लैंड में, किसी को अमेरिका में बसाया, तब जाकर उनकी व्यवस्था हुई। अब उन्होंने तो कुछ पाप नहीं किया था, वो तो अपना व्यापार कर रहे थे, अच्छी तरह कर रहे थे, युगांडा की संपत्ति में ही जोड़ रहे थे।